हेलो स्टूडान्स एन वेल्कम बैक तो वा यूटूब चैनल मैथ फांडेशन बै पूर्वा आप यू अल आ दूग वेल तो चैप्टर नंबर फूर फाइनेंशियल प्लैनिंग छे अपन न्यू प्लेलिस्ट आट किनिया है आणि ट्याप लिलिस्ट मदला हां नेक्स्ट वीडियो उसनारे प्राक्टिस सेट 4.3 तो फर्स्ट क्वेस्टन अपन बगू Mr. Anwal पॉर्चेस 50 शेयर्स ओफ फेस वाल्नी रूपीज 100 वेन दा पाकेट वाल्यू उफ शेयर्स वाज रूपीज 80 Company are given 20% dividend Find the rate of return on investment तो अशा टाइप साइक प्राब्लेम अपन अल्रेडी माक्षे वीडियो मदे बगितलाच होता पन या वीडियो मदे अपन परच स्टेप वाईज या क्वेश्टन चो सोल्यूशन बगू ठीक है Second is face value रूपीज 100 तो face value किती अनर Fc equal to रूपीज 100 When market value of share was रूपीज 80 तो market value मंज़ेच काली तो अपन MV equal to 80 Company are given 20% dividend तो जो rate of dividend असेल किवा आपन dividend percentage होनू तो dividend percentage किती अनर मा 20% अनि अपनला find out क्या करें जए rate of return on investment तो तेचा सेटी first अपन find out क्या करनार rate of return चा formula तो rate of return equal to dividend income divided by some investor multiplied by 100 तो अन्यू formula है हाँ तुम्ही एका page वर्मी उन्टेवा तो जवा पन revision होई तेवा आप formula तुम्चा लक्षत ही तो rate of return चाटी का लगनार अपना डिविडेंड इंकम डिवाइड बाइस साम इन्वेस्टेड multiplied by 100 तो फॉस्ट अपन साम इन्वेस्टेड find out करूँ मंजे किती साम तैने invest के लिली आ है तो फॉर साम इन्वेस्टेड वी का अपन कसा find out करतो नंबर ओफ शेर multiplied by mv मंजे किती शेर अपन कितले अणी किती market value आहे तैची तो साम इन्वेस्टेड नंबर ओफ शेर किती अनार 50 अणी market value किती अपला कडे 80 तो 50 multiplied by 80 के ले तर अन्वेसर का अएता 4000 तो साम इन्वेस्टेड किती अला 4000 तो सकेट नेक dividend received आता dividend received अपलेला first find out कराओ लागता कि dividend per share किती है तो एका share मागे किती profit है ये find out कराएज अचा सेटी अपन फॉर्मूला का यूज करतो dividend percentage multiplied by FV तो dividend percentage किती है 20% अनी FV जी value किती है 100 तो 20% में जी कसली तो अपन 20 divided by 100 multiplied by 100 तो हां 100 अनी हां 100 कट जला तो dividend percentage जला 20 रुपीज अपलेला find out क्या कराएजो तो कि total dividend किती receive जाले ये तो आपन एका सेटी किले तो total dividend receive का करतो हां अपन number of shares multiplied by dividend per share तो number of shares किती है 50 multiplied by dividend per share किती आले 20 तो 50 multiplied by 20 answer इता 1000 तो total dividend received किती आले अपले कडे 1000 रुपीज ओके तो example मदे find out क्या कराएजो ता प्याना rate of return अनि rate of return जा formula आपन अल्रेडी लिऊंगे तला तो आपन formula परद इतली rate of return equal to dividend income divided by sum invested multiplied by 100 तो dividend income किती आपले कडे 1000 1000 sum invested 4000 multiplied by 100 तो यह दोन जीरो अनि है दोन जीरो कट जले 1000 divided by 40 जर किले तो rate of return इसता 25 ओके तो rate of return किती आला 25 परसेंट तो rate मंज़ेच का आस्ता नेमी परसेंटेज प्याला आप क्वेश्चन अपन कसा सौल किला तो तुमी पन प्रैक्टीस करता ना सीम स्टेप वाइस क्वेश्चन सौल करा मंज़े तुमचे फॉर्मूलेस आनी सग्या स्टेप्स कंप्लीट लक्षा तरहाती अपना पूर्चा एक क्वेश्चन बगो जो से पर्चेस फॉलाविंग शेर फाइंड इस टोटाल इन्वेस्मेंट अपने लाँ फाइंड आउट का कराईची है कि टोटाल इन्वेस्मेंट किती है सो कंपनी A मदे 200 शेर होते FVC वैल्ली दोन रुपै होती और प्रीमियम 18 रुपैस साहता कंपनी B मदे 45 शेर होते MVC वैल्ली फाइंड रुपैस होती अनि कंपनी C मदे 1 शेर है अनि MV वैल्ली वे 10,540 रुपैस फाइंड आउट का कराईची है अपले लाँ टोटाल इन्वेस्मेंट तो सगय दाधी काई दिलेलाई टेली होंगी तो फर्स्ट कंपनी A साथी नंबर आफ शेर किती होते 200 FVC value किती होती रुपैस टू आनि प्रीमियम किती होता 18 रुपैस तो यच्छ अगरून अपन कंपनी A ची इन्वेस्मेंट फाइंड आउट करू शोकतो अफकोस तो सम इन्वेस्टेड कसा असता नंबर आफ शेर्स मल्टीप्लाइड वाई एमवी बरोबर आपन फोक्त कंपनी A साथी फाइंड आउट करते वाता तो नंबर आफ शेर किती होता तसचा तसर आयू आता MV ची वाल्यू तर नाही आपना कड़े तो बरबर कंपनी A साथी MV ची वाल्यू नाही दिली है पन FV आनी प्रीमियम आहे तो यच्छा आदी चे विडियो मदे आप लेला फैंड आउट करेच होता MV जवा FV आनी प्रीमियम दिलेला होता तो आपन फॉर्मूला काई उसके ला होता कि MV इक्वल टू काई आज तो FV प्लस प्रीमियम तो MV चे जगे आपन काई टकला मग FV प्लस प्रीमियम तो वाल्यू पुट करना है अपन नंबर आफ शेर 200 FV ची वाल्यू वाली 2 आनी प्रीमियम ची वाल्यू वाली 18 तो 200 परत्त सच अनी 2 प्लस 18 किती अता 20 तो 200 मल्टिप्लाइड बाज़ 20 के लाए ता अंसर अता 4000 रूपीज तो कंपनी एने इन्वेस्ट के लाए ते 4000 रूपीज सेम फ़र कंपनी बीची इन्वेस्मेंट फांड आउट करू कंपनी बी साथी अपलेला नंबर ओफ शेर्स 45 दिले आनी MV वाल्यू वे 500 रूपीज सो अगेन कंपनी बी इन्वेस्ट इक्वल तो नंबर ओफ शेर्स मल्टिप्लाइड बाए MV अथा आपलेला MV ची वेल्यू डाइरेकली दिले ये तो कुपलाई फॉर्मूला यूज करेची गराज नाही सो नंबर ओफ शेर्स 45 बल्टिप्लाइड बाए MV ची वेल्यू वेली 500 सो 45 मल्टिप्लाइड बाए 500 आंसर इता 2500 सो कंपनी भी इइवेस्टेड किती अला 22,500 रूपीस सीन फॉर कंपनी सी नंबर ओफ शेर्स एवन अन्विची वेल्यू वे 10,540 सो कंपनी सी इनवेस्टेड का यनर अग पर अधर नंबर ओफ शेर्स मिल्टिप्लाइड बाए MV तो number of share ये 1 अनी MVG value ये 10,540 तो 1 multiplied by कोंती पन value किली तर 3 value ये 10,540 ये 3 पन company ची invested अपन यूँँग इतने अपले ले find out का कराई चाई question मदे की total investment किती है तो total investment का करार मग या 3 अन्ची addition अन्ची addition के लिए आंसर आले 37,040 रुपीज तो total investment किती है अपले कडे 37,040 रुपीज काराला फूब संपल प्राब्लेम हो ताँ फक्त एक formula यूज करे चाई अपले ले total investment चाई जो already अपले ला महती है number of shares multiplied by MV या formula अपन तीग कंपणी चे value सेटी यूज के ला आनी अपले ले total investment मिला दी ओके? अधर नेक्स्ट क्वेश्टने दा सम्ट देश्पांडे परचेश शेर ओफ एफ़ी रुपीज फाई अट प्रीमियम ओफ रुपीज ट्वंटी हाव मैनी शेर्स शे विल गेट ओफ रुपीज ट्वंटी थाउजन सदा अधी तर काय दिला है ते नियूंगी वपण ओके? एफ़ी काय दिला है? रुपीज फाई सो एफ़ीज ट वाली वाली रुपीज फाई हो सचेंड दिला है प्रीमियां सो प्रीमियम ओफ रुपीज ट्वंटी सो प्रीमियम ची वाली गर 20 आनी सम इन्वेस्टेड विचारलेला है 20,000 सो शी विल गेट फॉर रुपेज 20,000 मंजे ये 20,000 काए दाची सम इन्वेस्टेड ओके फाइंड आउट काया करेचा है आप लेला फाइंड आउट करेचा होता नंबर आउफ शेर्स तो सम इन्वेस्टेड दिलेल येस्तन आपन तोच फॉर्मूला यूज करनार सम इन्वेस्टेड इक्वल टू नंबर आउफ शेर्स मल्टीप्लाइड बाइंवी आता क्वेस्टेन मदे कुटच्च एंवी नाई है पन क्वेस्टेन मदे FV आणी प्रीमियम ची वाली डिली है तो ये दोगपन वाली अपन येचा पूट करनार सम इन्वेस्टेड 20,000 नंबर आउफ शेर्स आपलेला फाइंड आउट करायाचा है आणी MV ची वाल्यू का अनार मग FV प्लस प्रीमियम सो हा 20,000 तसाच नंबर आउफ शेर्स पन तसच तसल्यू अणी FV आणी प्रीमियम ची वाल्यू पूट करनार सो FV ची वाल्यू अणी प्रीमियम ची वाल्यू अली 20 सो 5 प्लस 20 किती हैं आर 25 सो वाट वी आउट तु फाइड नंबर आउफ शेर्स सो हाँ 25 इथा multiplication मदे हैं इकड़ दाउन तो काई ओनार divide मदे सो number of shares equal to 20,000 divided by 25 तो ज़ा 20,000 ला सा 25 उने divide केला ता answer इता 800 shares तो अपला तड़े किती shares ये number of shares? 800 सो अपन इवे वीडियो मदे तीन questions बगितले आणि तीग ही questions है different different types चे उते तरी आद तीग different types चा question मदे तुम्चा mostly सगे questions कवर होतार ज़ा remaining problem set चे questions बाकी अस्तिल ते तुम्ही स्वता solve करा आणि तुम्हाला question solve करता नहीं आल्या कि वा कुटा ही तुम्हाला comment section मदे तुम्ही लियू शक्तात की या question मदे हाट आउट आहे मी तो तुम्हाला comment section मदे answer करूं solve करें किवा मग जर तुम्हाला complete solution पाईजेसे ता आपन त्यावर एक न्यू वीडियो पन बनाव शक्तों ओके अता next वीडियो अपन बगना रहो GST अनी mutual fund तो तुम्ही जर चैनल ला सब्सक्राइब किननसल त प्लीज सब्सक्राइब करां तुम्हा फ्रेंड्स अबाद तुम्हाला महीती असल जानना 10 चे वीडियो इंपोर्टन तांगी तांचस अबाद ही वीडियो शेयर करां एंड सी यू तो दे नेक्स्ट वीडियो GST अन्ड विंक्श्रोल फंड